नमस्कार साथियों, मैं कमलेश चौधरी आपका Agri Chempion Hub के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में हार्दिक अभिनंदन करता हूं। जैसा कि अपन ने पिछली क्लास में मैट्रिक्स कंप्लीट कर ली है, मैट्रिक्स का सिलेबस पूरा अपन ने कर लिया है, क्वेश्चन प्रैक्टिस पूरा सिलेबस होने के बाद में करेंगे। आज अपन नया टॉपिक स्टार्ट करेंगे, डिफ्रेंशिएशन या अवकलन। अब ये एग्जाम की दृष्टि से अपने एक महत्वपूर्ण टॉपिक है। इसमें लगभग अपने 20 से 25 नंबर के क्वेश्चन पूछता है, 20 से 25 नंबर का मैटर आता है ये। अब आज अपन इसमें बात करेंगे, सबसे पहले तो डिफ्रेंशिएशन या अवकलन होता क्या है। अवकलन क्या होता है, एक बड़ी दूरी, कोई बड़ी दूरी दी हुई होती है, कोई बड़ी दूरी दी हुई होती है, उसके क्या निकालने होते हैं, छोटे छोटे टुकड़े निकालने होते हैं। कोई बड़ी दूरी दी हुई होगी, कोई बड़ा फंक्शन दिया हुआ होगा, उसका अपने को क्या निकालना पड़ेगा, छोटा फंक्शन या छोटी दूरी निकालनी होगी। अब आज अपन बात करेंगे सबसे पहले डिफ्रेंशिएशन के फॉर्मूले क्या क्या होते हैं। आगे अपन जो क्वेश्चन करेंगे उसमें फॉर्मूले क्या क्या आएंगे, पहले उनके बारे में चर्चा कर लेते हैं अपन। देखो, अब अपन बात करते हैं इन फॉर्मूले के बारे में। जो अवकलन के फॉर्मूले हैं, ये कुछ फॉर्मूले ये हैं, अब बाकी इनको समझने के बाद में लिखेंगे। ये हैं d अपॉन डी एक्स, अगर x की पावर n कहीं दिखाई दे अपने को क्वेश्चन में तो उसका फॉर्मूला क्या होगा, n x n minus one. अब आपको दिख रहा होगा कि d अपॉन डी एक्स कहाँ से आया। अब देखो एक कॉन्सेप्ट है, d y upon d x, ये किसका साइन होता है, ये होता है अवकलन का। D कहाँ से आया, डिफ्रेंशिएशन से, d differentiation से। अब है कोई अपने पास y बरोबर फंक्शन दिया हुआ है, मान लो कोई भी y बराबर क्या दिया हुआ है, फंक्शन दिया हुआ है, उसका अपने को पूछता है कि उसका x के सापेक्ष अवकलन कीजिए। तो अपन जिसका अवकलन जिसके सापेक्ष करते हैं, जिसके सापेक्ष करते हैं उसको कहाँ लिखेंगे, नीचे लेंगे, नीचे लिखेंगे, और जिसका करते हैं ना उसको कहाँ लिखेंगे, ऊपर। तो अपन यहाँ पर अवकलन किसका कर रहे हैं, y का कर रहे हैं, y का कर रहे हैं, किसके सापेक्ष कर रहे हैं, x के सापेक्ष। अब मैं बोलूं कि x का अवकलन कीजिए, मतलब x बराबर कोई फंक्शन दिया हुआ हो, इसका अवकलन कीजिए t के सापेक्ष, तो t कहाँ आएगा, नीचे आ जाएगा, और x कहाँ पर आएगा, ऊपर आ जाएगा। आ गई समझ में। जिसका अवकलन करते हैं उसको ऊपर रखेंगे और जिसके सापेक्ष करते हैं उसको कहाँ लिखेंगे, नीचे। यहाँ पर x के सापेक्ष कर रहे थे तो कहाँ लिखा, नीचे। अब इधर देख लो, पहला फॉर्मूला क्या है, d अपॉन डी एक्स x की पावर n। अगर कोई क्वेश्चन पूछे कि मतलब कोई भी क्वेश्चन दिया हुआ हो और उसका पूछे कि दिए गए फंक्शन का अवकलन ज्ञात कीजिए, अगर उसमें अपने को x की पावर n में कोई भी फंक्शन दिया हुआ हो, कैसे, जैसे x की पावर 4 दे दिया, x की पावर 2 दे दिया, तो इसमें कौन सा फॉर्मूला लगेगा, x की पावर n वाला। अब इसमें अपने अप्लाई कर लेते हैं, जैसे अपने इसका अवकलन पूछे, तो इसका क्या हो जाएगा, एन कहाँ आ जाएगा, आगे आ जाएगा। एन क्या है, दो एक्स, दो माइनस वन, यहाँ पर क्या बच जाएगा, टू एक्स की पावर वन, वन को हटा देंगे, क्या बच जाएगा, टू एक्स बच जाएगा। पहला फॉर्मूला समझ में आ गया। अब दूसरा है, कोई भी अपने पास कोसेंट दिया हुआ हो, कोसेंट कौन सा होता है, एक दो तीन, कोई भी एक से लेके सौ तक काउंटिंग या ज़्यादा भी हो तो उसका क्या आएगा अवकलन, जीरो। अगर कोई फंक्शन दिया हो, जैसे मान लो टू एक्स प्लस थ्री, इसका अपने को क्या निकालना है, डी अपॉन डी एक्स निकालना है, तो इस तीन का क्या आएगा, अवकलन होगा इसका जीरो, क्योंकि इसका अवकलन का फॉर्मूला है कि कोई भी अपने पास कोसेंट दिया हुआ हो फंक्शन में तो उसका मान क्या होता है, जीरो होता है। अवकलन क्या होगा उसका, जीरो होगा। अब देखो किसी फंक्शन में मान लो ई एक्स दिया हुआ है तो ई एक्स का अवकलन क्या होगा, ई एक्स ही होता है। इसके बाद में डी अपॉन डी एक्स, अगर साइन एक्स दिया हुआ है तो उसका क्या होगा, कोस एक्स होगा। अगर डी अपॉन डी एक्स दिया हुआ है और क्या दिया हुआ है, कोस एक्स दिया हुआ है, कोस एक्स का क्या हो जाएगा, माइनस साइन एक्स। ये समझ में आए। पहला कौन सा है, एक्स की पावर एन, एक्स की पावर एन का क्या होगा, n x n minus one, quotient value आ जाएगी कोई भी तो उसका क्या होगा, जीरो। ई एक्स दिया हुआ हो तो ई एक्स का अवकलन क्या होगा, ई एक्स होगा। साइन एक्स का क्या होगा, कोस एक्स, और कोस एक्स का क्या हो जाएगा, माइनस साइन एक्स। अब अपन आगे फॉर्मूले की बात करते हैं। अगर किसी फंक्शन में टेन एक्स दिया हुआ हो तो उसका अवकलन क्या हो जाएगा, सेक स्क्वायर एक्स। अगर किसी फंक्शन में कोट एक्स दिया हुआ हो तो उसका अवकलन क्या होगा, माइनस कोसेक स्क्वायर एक्स। अगर किसी फंक्शन में, अगर किसी फंक्शन में लॉग एक्स दिया हुआ हो, क्या दिया हुआ हो, लॉग एक्स, तो उसका अवकलन क्या होगा, वन बटे वा एक्स। अगर किसी फंक्शन में सेक एक्स दिया हुआ हो तो उसका अवकलन क्या होगा, सेक एक्स टेन एक्स, ये दोनों काई में है, मल्टीप्लाई में, सेक एक्स टेन एक्स। अगर किसी फंक्शन में अंडर रूट एक्स दिया हुआ हो तो उसका अवकलन क्या होगा, वन बटे वा टू अंडर रूट एक्स। अगर किसी फंक्शन में कोसेक एक्स दिया हुआ हो तो उसका अवकलन क्या होगा, माइनस कोसेक कोट एक्स। क्या होगा, माइनस कोसेक कोट एक्स। अब देखो अपन आगे फॉर्मूले की बात करते हैं। अगर क्वेश्चन में दिया हुआ हो, फंक्शन में दिया हुआ हो साइन इनवर्स एक्स, तो उसका फॉर्म, उसका अवकलन करते हैं तो क्या होता है, वन बटे वा under root one minus x square. क्या होगा, वन बटे वा one minus x square under root में। अब इसके बाद में अगर टेन इनवर्स एक्स दिया हुआ हो तो वन बटे वा वन प्लस एक्स स्क्वायर। अगर सेक इनवर्स एक्स दिया हुआ हो तो वन बटे वा x under root x square minus one. अगर दिया हुआ हो डी अपॉन डी एक्स और कोस इनवर्स एक्स, तो उसका अवकलन क्या होगा, माइनस वन बटे वा under root one minus x square. अगर क्वेश्चन में दिया हुआ वो कोट इनवर्स एक्स, तो उसका क्या होगा, माइनस वन बटे वा x one plus x square. यहाँ पर माइनस है, यहाँ पर भी माइनस है और यहाँ पर भी क्या है, माइनस है। डी अपॉन डी एक्स दिया हुआ हो और कोसेक इनवर्स एक्स दिया हुआ हो तो उसका क्या होगा, माइनस वन बटे वा x x square plus one under root में। ये अपन ने बात की किसकी, अवकलन में फॉर्मूले की। अब जैसे कोई और भी अवकलन के फॉर्मूले बच गए उनकी अपन आगे क्वेश्चन के साथ साथ बात करेंगे। अब देखते हैं कि जो अपन ने फॉर्मूले लिखाए इनमें क्वेश्चन कैसे बनते हैं। अपन अब बात करेंगे क्वेश्चंस की। जैसे क्वेश्चन दिया हुआ होगा, यदि अपने को क्वेश्चन कैसे पूछेगा अवकलन में से, यदि y बराबर कोई फंक्शन x, x की power four plus two x plus three दिया हुआ हो तो दिए गए फलन का किसके सापेक्ष अवकलन ज्ञात करना है, x के सापेक्ष अवकलन ज्ञात करना है। सबसे पहले अपन क्या लिखेंगे, dy upon D x लिख लो। Y का मान क्या है, x की power four plus two x plus three. अपन ने x नीचे क्यों लिखा, क्योंकि क्या पूछ रहा है, x के सापेक्ष अवकलन ज्ञात कीजिए। अब ऊपर y का मान अपन ने लिख दिया dy upon d x. y का अवकलन कर रहे हैं किसके सापेक्ष कर रहे हैं, x के सापेक्ष, इसलिए अपन ने क्या लिख दिया, d upon D x और y की वैल्यू लिख दी। अब इसके बाद में लिखेंगे अपन <coughs> x के सापेक्ष x के सापेक्ष अवकलन करने पर। अपने पास कोई क्वेश्चन दिया हुआ था, उसका अपन ने क्या किया, सबसे पहले dy upon d x y function लिख लिया। अब क्या लिखे अपन, x के सापेक्ष अवकलन करने पर। अब अपन लिखेंगे जो क्वेश्चन दिया हुआ है, जो फंक्शन दिए हुए हैं अलग अलग प्लस में, उनको सबको पहले क्या लिख लेंगे, अलग अलग लिख लेंगे। अब अपने को क्या करना है, x के सापेक्ष अवकलन करना है। X के सापेक्ष अवकलन करेंगे तो सबसे पहले क्या लिखना है, जो अलग अलग टुकड़ों में फंक्शन दिए हुए हैं ना, जैसे x की power four, two x three, सभी के साथ क्या लिख दो, d upon d x. सभी के साथ अलग अलग क्यों लिखेंगे, क्योंकि अपन अवकलन x की पावर फोर का भी करना है, टू एक्स का भी करना है और थ्री का भी करना है। इसके लिए अपन सभी के साथ क्या लिखेंगे, d upon d x. लिखो x की power four plus D upon d x two x plus d upon d x, यहाँ पर क्या हो जाएगा थ्री। तीनों फंक्शन, तीन फंक्शन थे प्लस में, यहाँ पर x की पावर फोर, टू, टू एक्स और थ्री, तीनों के साथ अपन ने क्या लिख लिया, डी अपॉन डी एक्स लिख लिया। अब देखो इसका अवकलन कर दो, एन को आगे ले आओ, एन आगे आ जाएगा चार एक्स, यहाँ पर क्या हो जाएगा चार माइनस वन प्लस टू, आगे क्या आएगा यहाँ से पावर में क्या है एक, तो एक का क्या हो जाएगा मल्टीप्लाई में कर दो, एक माइनस एक प्लस, यहाँ पर क्या होगा, मैंने क्या कहा था अभी फॉर्मूले में कि अगर कोई भी कोसेंट दिया हुआ तो उसका अवकलन क्या होता है जीरो, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा जीरो। अब आगे देख लो, यहाँ पर क्या हो जाएगा फोर एक्स की पावर थ्री प्लस, यहाँ पर क्या हो जाएगा, अगर मान लो x का अवकलन निकालते हैं अपन तो x का क्या होगा वन एक्स एक माइनस एक, यहाँ पर क्या बचेगा x की पावर जीरो, x की पावर जीरो का मान क्या होता है एक होता है, x की पावर जीरो का मान क्या होता है एक होता है। तो यहाँ पर क्या बचा x की पावर जीरो, x की पावर जीरो का मान क्या होगा एक होगा, तो दो को एक से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा दो। तो अपने पास अवकलन क्या प्राप्त हो गया फोर एक्स की पावर थ्री प्लस टू। मैंने क्या कहा था शुरू में अवकलन स्टार्ट किए थे तब कि कोई भी बड़ा फंक्शन दिया हुआ होगा अपने को उसका क्या निकालना होगा छोटा रूप। यहाँ पर तीन फंक्शन थे, यहाँ पर कितने बचे फोर एक्स की पावर थ्री प्लस टू, ये निकाल लिए। अब अपन और क्वेश्चन की बात करते हैं। क्वेश्चन का टाइप यही रहेगा, यदि कोई फंक्शन दिया हुआ हो तो दिए गए फलन का क्या करना है, एक्स के सापेक्ष क्या करना है, अवकलन करना है। अपन यहाँ कोई चेंज कर देते हैं क्वेश्चन। <clears throat> यहाँ पर क्या होगा two x square plus three x minus four x, करो इसका। पहले क्या करोगे d d upon d x क्या आ जाएगा two x square plus three x minus four x, सही। अब क्या करेंगे इसका निकालो, सभी के साथ अलग क्या अलग अलग क्या लिख देंगे डी अपॉन डी एक्स लिख देंगे। D upon d x two x की power two d upon d x three x minus d upon d x four x, कर दो अवकलन। इसका क्या होगा x की पावर एन से, अगर अपन जहाँ भी क्वेश्चन में फॉर्मूले का यूज करते हैं ना उसके साइड में अपने को क्या करना होता है डी नोट करना होता है कौन सा फॉर्मूला अपन ने यूज किया। अपन ने कौन सा x की पावर एन का क्या होता है एन एक्स एन माइनस वन, देखो टू एन आगे आ जाएगा, टू मल्टीप्लाई में है दोनों, एक्स टू माइनस वन, यहाँ पर क्या हो जाएगा three x one minus one, यहाँ पर क्या हो जाएगा four x one minus one, four x plus three minus four, यहाँ पर क्या हो जाएगा एक, क्योंकि एक्स की पावर जीरो का मान क्या होता है एक होता है, यहाँ पर क्या हो जाएगा एक, एक को फोर से मल्टीप्लाई करोगे फोर, आ गया समझ में। एक और क्वेश्चन ले लेते हैं अपन, कोई दिया हुआ है एक्स की पावर सौ माइनस एक्स की power fifty five plus four x square plus four. अब इस क्वेश्चन का करो, d upon d x x की पावर हंड्रेड एक्स की power fifty five four x square plus four, ये दिया हुआ है। अब सभी के साथ अलग अलग क्या लिखना है, डी अपॉन डी एक्स, और वो लाइन लिखते रहना आप कि एक्स के सापेक्ष अवकलन करने पर, वो इसके नीचे लिखनी है यहाँ पर। D upon d x x की power hundred minus d upon d x x की power fifty five plus d upon d x four x square plus d upon d x four. अब देख लो, d upon d x सौ एक्स नाइन्टी नाइन, एक मिनट यहाँ कर लेते हैं। जहां पर अपन अवकलन कर देते हैं ना किसी भी फंक्शन का, तो उसके बाद में क्या हट जाएगा, डी अपॉन डी एक्स हटा देंगे। अब देखो सौ आगे आ जाएगा एक्स सौ माइनस वन माइनस फिफ्टी फाइव आगे आ जाएगा एक्स फिफ्टी फाइव माइनस वन, यहाँ पर क्या हो जाएगा प्लस फोर है टू आगे आ जाए, आगे आ जाएगा x two minus one plus four का क्या हो जाएगा जीरो, सौ एक्स नाइन्टी नाइन माइनस पचपन x fifty four plus eight x, यहाँ पर पावर में एक रहेगा तो उसको कोई मतलब नहीं है, अपन बिना लिखे भी चला सक-, चला सकते हैं। यहाँ पर क्या होगा हंड्रेड एक्स की power ninety nine minus fifty five x की power fifty four plus eight x, आ गया यहाँ तक समझ में। अब अपन नेक्स्ट क्वेश्चन पर, ये तो अपन ने कौन से रूल से देख लिया, पावर रूल या पावर रूल या एक्स की पावर एन वाले से देख लिया। अब देखते हैं अपन जो त्रिकोणमिति के अपन ने फॉर्मूले लिखे, जैसे अपने पूछ ले sine x plus cos x minus e x, इसका अपने को क्या करना हो, अवकलन करना हो तो क्या करेंगे अपन, पहले क्या लिखेंगे d upon d x sine x plus cos x minus e की पावर एक्स। इसका क्या हो जाएगा, सबसे पहले यहाँ क्या लिखोगे, दिए गए फलन का एक्स के सापेक्ष अवकलन करने पर। इसके बाद में अपन लिखेंगे डी अपॉन डी एक्स, सभी के साथ अलग अलग डी अपॉन डी एक्स, सही। अब देखो साइन एक्स का क्या हो जाएगा, cos x plus cos x का क्या होता है, माइनस साइन एक्स, यहाँ पर क्या है माइनस ई एक्स का क्या होता है ई एक्स। देखो cos x minus sine x आ गया समझ में। इस प्रकार से अपने को क्या पूछेगा, इन फॉर्मूले में से क्वेश्चन पूछेगा। अब अपन बात करते हैं, ये तो अपन ने फॉर्मूले पढ़ लिए और नॉर्मल इंट्रोडक्शन पढ़ लिया अवकलन का, और फॉर्मूले के कुछ क्वेश्चन उदाहरण भी देख लिए। अब अपन बात करेंगे कि आगे की क्लासों में अपन पढ़ेंगे क्या क्या डिफ्रेंसिएशन में, और कहाँ से कितने नंबर का क्वेश्चन आता है, सही, कौन सा पार्ट इंपॉर्टेंट है। अब सबसे पहले अपन फॉर्मूले याद करेंगे। क्या फॉर्मूले, फॉर्मूले होते हैं ना, उनमें से डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ लेता है, साइन एक्स का अवकलन बताइए, चार ऑप्शन दे देगा, उसमें से एक अपने को टिक करना पड़ेगा। या फिर रिक्त स्थान पूछ लेगा sine inverse dash dash dash, तो अपने को क्या करना पड़ेगा, उसका क्या बताना पड़ेगा, अवकलन बताना पड़ेगा। एक तो फॉर्मूले से डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ लेता है। इसके बाद में एक्स की पावर एन जो है पावर रूल है, इसको क्या बोलते हैं, पावर रूल। इसका अपन क्या करेंगे, इसके एग्जाम्पल पढ़ेंगे। इसके बाद में अपन पढ़ेंगे चेन रूल। चेन रूल में क्या होते हैं, मतलब कोई फंक्शन होता है, उस फंक्शन के ऊपर भी जैसे मतलब दिया हुआ हो ई की पावर टू एक्स, अब इस फंक्शन का अवकलन होगा एक बार, और इस फंक्शन का जो फंक्शन है टू एक्स, इसका भी क्या होगा, अवकलन होगा। इसको अपन क्या बोलते हैं, चेन रूल। फिर अपने को क्या पढ़ना पड़ेगा, चेन रूल। चेन रूल के बाद में है प्रोडक्ट रूल।
Product rule, product rule कब लगाते हैं? कोई फंक्शन मल्टीप्लाई में दिया हुआ हो तो अपन उसमें कौन सा रूल लगाएंगे? Product rule. इसके बाद में है quotient rule, quotient rule, quotient rule कब लगाते हैं? कोई दो फंक्शन दिए हुए होते हैं यू बटे वा वी टाइप में, उसमें अपन कौन सा रूल लगाएंगे? Quotient rule. फिर इसके बाद में अपन पढ़ेंगे एक कोई भी क्वेश्चन दिया हुआ हो, जैसे x की पावर साइन x दिया हुआ हो, ये कौन से फॉर्म में है? फॉर्म में तो है x की पावर n की में, पर इसका अपन डायरेक्ट नहीं निकाल सकते, साइन x में से 1 थोड़ा ना घटाओगे, तो इसको कौन से फॉर्मूले से करेंगे अपन? दोनों तरफ लॉग लेकर, दोनों तरफ लॉग लेकर। इसके बाद में एक आता है कोई अपने को, अपन सभी क्वेश्चनों में क्या करते हैं, y बरोबर कोई फंक्शन दिया हुआ होता है उसका क्या करते हैं, अवकलन करते हैं। अगर क्वेश्चन में y बराबर भी दिया हुआ हो और x बराबर भी दिया हुआ हो और अपन को पूछ ले dy upon D x, फिर अपन कौन से क्वेश्चन पढ़ेंगे, इस टाइप के क्वेश्चन पढ़ेंगे। अब इनमें से मेन कौन कौन से हैं? मेन एक तो है प्रोडक्ट रूल, कोसेंट रूल, और एक क्वेश्चन क्या पूछता है, इन सभी फॉर्मूलों का क्या पूछता है, मिक्स, मिक्स रूप में क्वेश्चन पूछ लेगा। जैसे उसमें एक कोई क्वेश्चन दिया हुआ होगा, उसमें अपने को प्रोडक्ट रूल भी लगाना पड़ेगा, कोसेंट रूल भी पड़ा, लगाना पड़ेगा और x की पावर n वाला, चेन वाला भी। तो इसको कौन सा फॉर्मूला बोलेंगे, मिक्स फॉर्मूला। उसमें सभी लगाने पड़ेंगे, सभी जो फॉर्मूले हैं सभी का यूज होगा। ये सभी मिक्स रूप वाला क्वेश्चन कितने नंबर का आता है, 15 नंबर का आता है। आ गई समझ में। अब नेक्स्ट क्लास में अपन क्या पढ़ेंगे, सबसे पहले पढ़ेंगे x की पावर n वाले क्वेश्चन, इसके बाद में चेन रूल के क्वेश्चन, फिर प्रोडक्ट रूल, फिर कोसेंट रूल। जैसे जैसे मैंने बताया, जैसे दोनों तरफ लॉग लेकर, और फिर क्या बताया, dy upon D x निकालना। ये अपन क्या पढ़ेंगे, नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे। धन्यवाद दोस्तों, अगर क्लास पसंद आई तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और शेयर जरूर करना। जय हिंद, जय भारत।